नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Atyachar यूट्यूब चैनल, जहां पर हम Civil Engineering को बहुत ही आसान तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे soil के बारे में, Geotechnical Investigation के बारे में। तो Civil Engineering को ये कैसे इम्पेक्ट करती है और इसमें क्या-क्या चीज़ें एक रेडीली हमें पता होनी चाहिए। मैं कोई भी फार्मूला, कैलकुलेशन इन सब की बात नहीं करने वाला हूँ, लेकिन आपके soil के बारे में कंसेप्ट्स जो हैं, समझ जो है, उसको थोड़ी सी बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा। soil के जो छोटे-छोटे कंपोनेंट वाले फार्मूले हैं वो तो आप पढ़ ही रहे हैं, उससे जूझ ही रहे हैं, लेकिन ओवरऑल soil को देखने का जो नज़रिया है आपका कैसा होना चाहिए एज ए Civil इंजीनियर, इस चीज़ में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो थोड़ा सा दिमाग खोलिए और शांति से बैठ जाइए और देखिए कि मैं क्या-क्या बोलना चाहता हूँ और आपका नॉलेज कितना है और आप इसमें अपने बारे में अपने नॉलेज के थ्रू क्या बताना चाहते हैं, कमेंट में लिखना भी शुरू करिए। देखिए, कोई भी स्ट्रक्चर जो है बनता है soil के ऊपर या मिट्टी के ऊपर। Soil Engineering बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल कर, अदा करता है, क्योंकि हमें पता नहीं है soil के हिसाब से हमारे बिल्डिंग की कॉस्ट इधर की उधर हो जाती है, कई बार तो वाइबिलिटी भी खत्म हो जाती है बड़े-बड़े structures की। आप सोचो कि जो बुर्ज खलीफा बना था वहाँ पे सैंड था, उस सैंड को में stability गेन करने के लिए कैसे कैसे उसमें फाउंडेशन दिए गए थे। उसमें पाइल फाउंडेशन का इस्तेमाल हुआ है, वो भी बहुत ही गहरे गहरे पा-, पाइल फाउंडेशन। वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, बुर्ज खलीफा पे बहुत अच्छी वीडियो बनाई है मैंने, देखिएगा जाके, तब आपको समझ में आएगा कि एक बिल्डिंग के लिए या किसी भी स्ट्रक्चर के लिए अगर ब्रिज बन रहा है, कोई एक ब्रिज बन रहा है, तो उस एरिया का soil कैसा है उस पर उसके पूरी फाउंडेशन डिपेंड करेगी। ओपन फाउंडेशन होगा कि पाइल फाउंडेशन होगा, और अगर पाइल फाउंडेशन करना पड़ा तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो एक सिविल इंजीनियर को ये नज़र कैसे डेवलप करना है कि मुझे ये पता चले कि भैया ये soil बड़ा ख़राब है या बहुत अच्छा है, यहाँ पे तो फाउंडेशन मस्त बनेगा, सस्ते में काम हो जाएगा। यहाँ पे आप सलाह दोगे कि नहीं भाई यहाँ तो soil अच्छा नहीं है, इसकी soil की स्टेबलाइज करना है, soil के हिसाब से फाउंडेशन के खर्चे बढ़ेंगे, तो कॉन्ट्रैक्टर या गवर्नमेंट या जो भी बॉडी है जो इस बारे में सोच रही है कि यहाँ पुल बनाना है, वो इस चीज़ को, इस कॉम्प्लिकेसी को समझ के चले। तो soil इतना इंपॉर्टेंट रोल कर, अदा करता है। तो जनरली जो soil होता है, दो तरह के soil आपको मिलेंगे। जनरली जो बोला जाता है वो है कोहेसिव और दूसरा है नॉन कोहेसिव। ठीक है, कोहेसिव soil का मतलब क्या हुआ? कोहेसिव soil का मतलब कि soil के पार्टिकल्स जो है आपस में जुड़े हुए हैं। अगर वो आपस में जुड़े हुए हैं तो कोहेसिव soil है, और आपस में फ्री है जैसे सैंड, तो सैंड क्या है? This is non cohesive soil. तो दोनों soil की अपनी अपनी कुछ की प्रॉपर्टी अच्छी होती है, कुछ की खराब होती है। तो कोहेसिव soil में ही कई कैटेगरी हैं, जैसे कोहेसिव soil में अगर आता है ब्लैक कॉटन soil, बहुत बेकार soil होता है, पानी पड़ने के बाद वो कॉटन की तरह एक्सपैंड करता है, फिर पानी निकल जाए तो फिर सिकुड़ जाता है। अगर ऐसे soil के ऊपर आपने स्ट्रक्चर बनाया तो पता चला बारिश में ऊपर चला गया, बारिश खत्म हुआ तो नीचे चला गया, आपके स्ट्रक्चर की ऐसी की तैसी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, उस soil के बिहेवियर को समझना है। उसमें वो एक्सपेंशन जो होता है, जब भी soil पानी डालेंगे तो एक्सपेंशन क्यों होगा, उसमें एक्सपेंशन प्रेशर डेवलप होता है, पोर प्रेशर डेवलप होता है। तो हम अगर उस प्रेशर को अनकाउंटर कर सकते हैं, हमारे स्ट्रक्चर का इतना ज़्यादा वेट है, तब तो शायद इतनी समस्या ना हो अगर हम समझें तो। लेकिन अगर हमने ब्लैक कॉटन soil डाल के उसके ऊपर फ्लोरिंग कर दी, फ्लोरिंग का तो कोई वेट है नहीं, बरसात में पता चला फ्लोरिंग ही उठ गया। मैंने तो देखा है ऐसी, आपने भी देखा होगा कहीं फ्लोर क्रैक हो गया, फ्लोर ख़राब हो गया। लेकिन आप कोई हैवी स्ट्रक्चर उस पर बनाते हैं और उसमें जो भी पोर प्रेशर डेवलप होता है, जनरेट होता है, उसको अगर वो इनकाउंटर कर सकता है उस अगर कैलकुलेशन से, देन हो सकता है कि स्ट्रक्चर पे कुछ ना हो। या फिर हम क्या करेंगे कि ब्लैक कॉटन को हटाएंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि 20-20 मीटर तक ब्लैक कॉटन हो, जनरली मेरा जो एक्सपीरियंस है 1 2 3 मीटर तक ब्लैक कॉटन की कहानी ख़त्म हो जाती है। और कई बार सरफेस पे ब्लैक कॉटन होता है, अंदर में ग्रेवल्स पाए जाते हैं, अंदर में अच्छे क्वालिटी की soil पाई जाती है। तो 2-3 मीटर नीचे भी अगर पाया जाता है और 3 मीटर खोदना लेकिन ईजी काम नहीं है ब्लैक कॉटन के साथ, तो फिर हम पाइल फाउंडेशन या अंडर रिम पाइल पे सोच सकते हैं। तो soil कैसा है इस पर हमें फाउंडेशन का डिपेंड करेगा। तो black cotton soil, cohesive soil में ब्लैक कॉटन soil जो होता है बहुत बेकार soil होता है, अवॉइड करना है इसको। अगर ऐसा soil मिलता है तो आपको डीप स्टडी करनी है कि यहाँ पे जो भी स्ट्रक्चर का काम चल रहा है उसमें हमारे फाउंडेशन पे क्या खर्चे बढ़ेंगे, इसको रिप्लेस करना पड़ेगा या हमें पाइल फाउंडेशन पे शिफ्ट होना है, या इसकी डेप्थ ज़्यादा नहीं है तो हम एक्सकावेट करके ओपन फाउंडेशन भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसी में कोहेसिव टाइप के ही soil में रेड soil आता है, जिसको हम लोग मुरुम मुरुम वगैरह कहते हैं। इसमें एक्सपेंसिव नेचर नहीं होता है, ये बाइंड तो करता है, ये अच्छी प्रॉपर्टी डेवलप कर देता है soil के अंदर, है ना, क्योंकि soil के अंदर बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, मान लेते हैं ग्रेवल वगैरह भी है, तो सबको बाइंड कर देगा, बाइंडिंग का काम करेगा। तो जब बाइंड करेगा तो इसकी नेचर जो है स्पीसीज की काफ़ी इन्हेंस हो जाएगी। पाइल भी अगर आप करोगे तो पाइल में अच्छी कैपेसिटी मिलेगी। तो ऐसा soil जिसमें ग्रेवल हो, जिसमें थोड़ा सा नॉन कोहेसिव मटेरियल हो, बीच में कुछ कोहेसिव क्ले हो और जो उसको बाइंड कर दे, बाइंडिंग मटेरियल वाला कोई अगर soil मिलता है रेड soil टाइप का, तो ये आपको गुजरात साइड में, साउथ इंडिया में कई जगह पाया जाता है। तो रेड soil टाइप का उड़ीसा में पाया जाता है। तो ऐसा soil अगर मिलेगा तो आपको स्ट्रक्चर का फाउंडेशन बनाना ईजी होगा।
सस्ता भी होगा क्योंकि छोटे फाउंडेशन पाइल भी मारेंगे तो कम डेप्थ में अच्छी कैपेसिटी मिलेगी, एसबीसी अच्छा मिलेगा तो soil अच्छा होगा। तो अगर ऐसा मिलता है तो आपके बल्ले बल्ले हैं, आप खुश हो जाओ, बोलो कि बढ़िया soil है, स्ट्रक्चर बढ़िया बनेगा। construction करने की मेथोडोलॉजी में भी इजी रहेगा क्योंकि खोद भी पाएंगे हम, एक्सकावेट भी हो जाएगा इजीली, फाउंडेशन बन भी जाएगा, बैकफिल भी हो जाएगा। हार्ड रॉक नहीं है, हार्ड रॉक की दूसरी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो ये हो गया। अब उसके बाद नॉन कोहेसिव में आ गए हैं तो सैंड। तो अगर प्योर सैंड है तो प्योर सैंड तो आपस में बंधे ही नहीं है, तो तो कन्फाइंड होकर रह ही नहीं सकते हैं। तो उनके ऊपर अगर आप फाउंडेशन बनाओगे तो soil को पहले स्टेबलाइज करना पड़ेगा। कैपेसिटी तो अच्छा देंगे, लेकिन अगर अगल आजू बाजू से किसी ने इधर उधर किया तो सब कोलैप्स हो सकता है। पाइल फाउंडेशन भी इसमें बहुत अच्छी कैपेसिटी नहीं मिलती है क्योंकि सिर्फ सिर्फ फ्रिक्शन काम करता है। कोहेसिव soil में क्या है, फ्रिक्शन के साथ साथ कोहेशन भी होता है, तो जो उसकी बाइंडिंग, जो ग्लूइंग कैपेसिटी है वो भी उसको पकड़ के रखती है पाइल को, तो उसमें कैपेसिटी अच्छी मिलती है पाइल में। लेकिन सैंड में कैपेसिटी अच्छी नहीं मिलती है। अगर सैंड में पाइल पे जाओगे डीपर फाउंडेशन बनाना पड़ेगा। ओपन फाउंडेशन बना सकते हैं अगर हम ये इंश्योर हैं कि इसमें थोड़ा सा कुछ बाइंडिंग मटेरियल है, ऐसा तो एकदम नहीं होगा प्योर सैंड मिल जाए, सिल्टी सैंड मिलेगा, या सैंड अगर कुछ नीचे डीपर जाएंगे तो सैंड भी है, तो सैंड तो पूरे एरिया में ऐसा तो कोई होगा नहीं कि चारों तरफ से खोद देगा उसको, तो कन्फाइंड तो रहेगा, तो फिर ओपन फाउंडेशन इसमें बन जाता है। तो प्योर सैंड भी बहुत अच्छा नहीं है, सैंड के साथ अगर कुछ क्ले, कुछ बाइंडिंग मटेरियल भी मिले तो वो भी अच्छा बिहेवियर का सैंड होता है, तो वो भी अच्छा soil है, but pure sand not good. Pure sand है तो थोड़ा सा आपको सचेत रहना है फाउंडेशन को लेके। लेकिन ये इसमें कम से कम इतना दिक्कत है कि बारिश भी हो गई, कुछ भी हो गई तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता है काम करने में। इन दोनों में क्या होगा कि बारिश होगा तो पूरा किच किच रायता फैल जाएगा। कोशिश ये रहती है कि काम बारिश के पहले करके निकला जाए। सैंडी soil में बारिश हुई तब रुका, उसके बाद काम चल सकता है। तो ये है इसका बेनिफिट। तो कुछ बेनिफिट है तो कुछ डिमेरिट्स भी हैं। अब उसके बाद आ जाएगा हार्ड रॉक। अब रॉक ही है तो फाउंडेशन तो इस पर कुछ भी बना दीजिए, बहुत अच्छी कैपेसिटी मिलेगी, लेकिन साला इसको तोड़ना ही बहुत बड़ा कष्ट, कठिन काम है। तो हार्ड रॉक होना it's not a very good thing, क्योंकि उसको ब्रेक करना, ब्लास्टिंग करना पड़ेगा। ब्लास्टिंग करना अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है, अथॉरिटीज़ के परमिशन लेना इतना आसान नहीं होता है। फिर हार्ड रॉक में ड्रिल करना, डीटीएच अलग से स्पेशल मशीन होती है उसकी ड्रिलिंग के लिए, काफ़ी कॉस्टली होती है, तीन तीन चार चार हज़ार रुपये मीटर चार्ज करते हैं वो।
तो इसकी इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो बहुत अच्छी soil है भाई, लेकिन उसको construction पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो बहुत मुश्किल का टफ जॉब हो जाता है रॉकी एरिया में काम करना। लेकिन आपको एक मिलेगा डिसइंटीग्रेटेड soil या वेदर्ड रॉक। अब वेदर्ड रॉक में मॉडरेट काम करने में मॉडरेट एफर्ट लगाने पड़ेंगे, लेकिन इसमें क्या है कि आप काम थोड़े से थोड़ा सा ज़्यादा एफर्ट लगा के बनाएंगे, लेकिन इसमें सब फाउंडेशन वाउंडेशन ईजी बन जाएगा, इसके कैलकुलेशंस फाउंडेशन सस्ते बनेंगे। तो मॉडरेटली इसको आप तोड़ भी सकते हैं एक्सकावेटर से, ब्रेकर लगा के आप वेदर्ड रॉक को, या डिसइंटीग्रेटेड रॉक है तो उसको तोड़ के हटा सकते हैं, इजी है। Hard rock is very tough, यानी अपर और लोअर टफ हो जाएगा, ब्लैक कॉटन soil भी टफ हो जाएगा। इन दोनों के अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं। वेदर्ड रॉक मॉडरेटली आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा खोदने उदने में, लेकिन बाकी इसकी अच्छी प्रॉपर्टीज है। फाउंडेशन छोटे बनेंगे, काम करना बरसात में भी काम चलता रहेगा, तो इसमें दोनों चीज़ें हैं। प्योर सैंड के अपने प्रॉब्लम हैं। प्योर सैंड में थोड़ा सा ना उसके ऊपर कुछ stability या मुरुम मुरुम डाल के फिर उसके ऊपर फाउंडेशन बनाते हैं ताकि सैंड कन्फाइंड रहे। इसमें ओपन फाउंडेशन के लिए अच्छी कैपेसिटी मिलेगी, पाइल में अच्छी कैपेसिटी नहीं मिलेगी। सब याद रख लेना भैया, काम आएगा आपको, ठीक है। तो प्योर सैंड का ये है, हार्ड रॉक का बता ही दिया। वेदर्ड रॉक हो या डिसइंटीग्रेटेड रॉक हो या ग्रावेल हो, रेड soil हो, बढ़िया है, मुरुम हो, बढ़िया है। तो soil को समझिए, soil को थोड़ा विजिट करिए, कहीं भी जाइए देखिए कैसा soil है। बारिश में कीचड़ तो नहीं हो रहा, कीचड़ होगा तो construction कैसे, उस पर गाड़ी नहीं चल पाएगी, फंस जाएगा गाड़ी। तो जब आप इंजीनियर हैं, construction मैनेज कर रहे हैं, तो आपको तो ध्यान में आना चाहिए कि अरे यार बारिश के पहले मुझे काम करके निकलना पड़ेगा, नहीं तो मैं काम ही नहीं कर पाऊंगा यहाँ पे, मेरे गाड़ी का व्हीकल मूवमेंट नहीं हो पाएगा, मेरा हाइड्रा नहीं जा पाएगा, ट्रक डंपर कुछ नहीं जा पाएगा, एक्सकावेटर नहीं जा पाएगा। तो ब्रॉड करना पड़ता है अपनी थिंकिंग को। तो जब हम ब्रॉडली सोचना शुरू करेंगे तब पता चलेगा कि हमने जो इतनी पढ़ाई की थी कितनी काम की थी। हमने कभी इस तरह से soil को देखने की सोचा? कभी सोचा आपने इस तरह से soil को सोचने का, समझने का? हमने इतनी soil जो पढ़ी उसका जिस्ट क्या है कि हम इसमें एक्सपर्ट बन सकें। तो आप रटने में वॉइड रेशियो क्या आता है, पोरोसिटी क्या होता है, अरे भैया वो सब तो बहुत ज़रूरी है आपके एकेडमिक्स के लिए। लेकिन जब आप, आप इंजीनियर तभी बनोगे जब ये इतना ब्रॉडली चीज़ों को समझना शुरू करोगे।
तो पहले ब्रॉड नज़रिया से देखेंगे, फाउंडेशन तो हम डिजाइन कर ही लेंगे, पहले हम डिसीजन तो लें। बुक्स तो हैं ही मेरे पास, कैलकुलेशन के स्टेप्स पड़े हैं, लेकिन मुझे इस project के साथ जाना है कि नहीं जाना है, मैं अगर कॉन्ट्रैक्टर हूँ तो मुझे ये काम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, मेरे लिए कितनी डिफ़िकल्टीज हैं, ये डिसीजन लेने के लिए अगर कॉन्ट्रैक्टर नहीं ले पा रहा है, आपके पास एज इंजीनियर आया है, तो आप तो उसको एम्पावर करोगे ना। जैसे कोई बीमार होता है तो डॉक्टर के पास जाता है, पहले तो खुद दवा खाएगा, ठीक नहीं हो पाएगा तो डॉक्टर के पास जाएगा और डॉक्टर उसको चार दवाएं लिखेगा, ठीक हो जाएगा। तो आप तो उस कॉन्ट्रैक्टर, बेचारे कॉन्ट्रैक्टर के लिए एक डॉक्टर की तरह हो, तो आप उसको ऐसी सलाह दो जिससे वो फंस न जाए कोई काम ऐसा उल्टा सीधा लेके। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इससे भी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए।